हेलो नमस्कार, मैं डॉक्टर ईशा और इस वीडियो में मैं इनफर्टिलिटी के कॉज जो कि fallopian tubal ब्लॉकेज है उसके बारे में बात करेंगे। क्या आप जानते हैं कि वर्ल्ड की 15 टू 20 परसेंट ऑफ पॉपुलेशन जो है वो इनफर्टिलिटी से जूझती है और उसमें भी 40 टू 50 परसेंट ऑफ इनफर्टिलिटी जो है वो सिर्फ और सिर्फ fallopian tubal ब्लॉकेज के कारण होती है। तो ये मेरा वीडियो उन सभी कपल्स के लिए है जो fallopian tubal ब्लॉकेज से सफ़र कर रहे हैं। उनको इस वीडियो में बताऊंगी कि उसके कारण क्या हैं और उसको कैसे हम आयुर्वेदिक हर्ब से किस तरीके से हम उसको ट्रीट करते हैं, क्यों इतना अच्छा सक्सेस रेट हमें आयुर्वेदा में आयुर्वेदिक हर्बो मिनरल कॉम्बिनेशंस को देखकर उनको यूज़ करके नेचुरल तरीके से ही उस फैलोपियन ट्यूब का ब्लॉकेज को हम ओपन कर सकते हैं, नेचुरल ही कंसीव भी कर सकते हैं। तो बहुत टाइम नहीं वेस्ट करते हैं और साथ में मैं आपको एक आयुर्वेदिक हर्ब भी बताऊंगी जिससे हम रेगुलरली आप में से कोई भी यूज़ कर सकता है in case of just the starting of fallopian tubal blockage, अगर वो स्टार्टिंग है तो। पहले तो इसका डायग्नोज कैसे होता है? एच एस जी हिस्टेरोसाल्पिंजोग्राफी होता है एक टेस्ट जिसमें एक डाई डाली जाती है जिसके साथ कि हमें पता लग जाता है कि डाई पूरा ट्रैवल कर रहा है, इसका मतलब ट्यूब खुली है। अगर डाई नहीं ट्रैवल कर रहा तो ट्यूब बंद है। फेलोपियन ट्यूब है क्या? फेलोपियन ट्यूब एक मीडियम है, एक ट्रांसपोर्टिंग का मीडियम है जो कनेक्ट करता है हमारे ओवरीज को, हमारे अंडेदानी को हमारे यूट्रस के साथ, यानी कि हमारे बच्चेदानी के साथ। तो उसका मेन ज़रूरत क्या है उसकी? उसकी ये ज़रूरत है कि जैसे ही हमारा एक अच्छा सा फॉलिकल जो है वो मैच्योर होता है एंड वो ट्यूब में आ जाता है तो वो 12 टू 24 आवर्स जो है हमारी फेलोपियन ट्यूब में रहता है। फेलोपियन ट्यूब खुली रहती है तो वो उसमें आराम से ट्रैवल करता है और वहीं पे आके उसको एक स्पर्म जो है वो मिलता है एंड वहाँ पर जाके वो जाइगोट फॉर्म होता है और धीरे धीरे वो ट्रैवल करके यूट्रस में आ जाता है, जहाँ पर वो एंडोमेट्रियम में एम्बेड हो जाता है और वहाँ पर उसकी ग्रोथ होती है टिल नाइन मंथ्स। तो अगर ये ट्यूब ही ब्लॉक रहेगी तो ये फर्टिलाइजेशन कहाँ होगी? एग जो है वो स्पर्म को नहीं मिल पाएगा। अब इसकी अलग अलग टाइप्स हैं कि अगर तो ये स्टार्टिंग में ब्लॉक्ड है, प्रॉक्सिमल, डिस्टल, पेरिफेरल, इस तरह से इसकी अलग अलग टाइप्स हैं। जिस पॉइंट पे ये ब्लॉकेज देखने को मिलती है उसी के अकॉर्डिंगली। इसके कारण क्या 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 कारण हो सकते हैं? कारण इसका हो सकता है मे बी ट्यूबरक्लोसिस रहा है आपको बचपन में, या फिर आपको अभी ट्यूबरक्लोसिस रहा है, पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ हो सकता है, किसी तरह की इन्फेक्शंस आपको बहुत देर से क्रॉनिक रहती हैं आपके पेल्विस में, उस कारण से वो इन्फेक्शन जो है ऊपर ट्रैवल करके आपकी फेलोपियन ट्यूब को भी ब्लॉक कर सकती है। थर्डली, अगर आपको कोई भी sexually transmitted diseases, chlamydia and gonorrhoea, syphilis, इस तरह का कुछ भी है, उस केसेस में भी फैलोपियन ट्यूबल ब्लॉकेज हो जाती है। समटाइम्स ऐसा भी देखा गया देखा गया है कि क्रॉनिक स्ट्रेस से भी हो जाता है एंड अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा वात और कफ बढ़ के फेलोपियन ट्यूब को ब्लॉकेज ब्लॉकेज जो है वो कर देते हैं।
As per the cause endometriosis के केस में भी फैलोपियन ट्यूबल ब्लॉकेज देखने को मिला है। सिम्टम्स इसमें क्या देखने को मिलते हैं? कुछ केसेस तो बिल्कुल एसिम्टोमेटिक होते हैं, उनको मालूम ही नहीं होता कि फेलोपियन उनकी ट्यूब्स जो हैं वो ब्लॉक हो चुकी हैं, जब तक उनकी कंसेप्शन नहीं हो पाती तो वो इन्वेस्टिगेशंस कराते हैं। कुछ केसेस में बहुत ज़्यादा पेनफुल पीरियड्स होते हैं, कुछ केसेस में डिस्पेरूनिया होता है, पेनफुल कोइटस होता है, कुछ केसेस में ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हैवी स्वेयर होती है, कुछ केसेस में स्कैंटी पीरियड्स हो जाते हैं। तो सिम्टम्स जो होते हैं इसके कुछ भी क्लियर सिम्टम्स नहीं होते हैं, इसीलिए इसको हम एचएसजी से ज़्यादा बेटर डायग्नोज कर सकते हैं। अब हम इसके बारे में बात करेंगे कि कौन सी ऐसी क्या पॉसिबिलिटी है। मोस्टली आपको ये गाइड कर दिया जाता है जब हमारे पास पेशेंट्स अप्रोच करते हैं, मोस्टली बहुत बार ऐसा होता है फेलोपियन ट्यूब्स ब्लॉक्ड होती हैं उनकी और वो दो या तीन आईवीएफ भी करवा चुके होते हैं एंड uh, बहुत केसेस में आईवीएफ फेलियर्स भी हो चुके होते हैं। उसका कॉज क्या होता है? अगर आपका fallopian tubal blockage due to endometriosis है तो उसकी इलास्टिसिटी जो है उसकी इलास्टिसिटी रिस्टोर नहीं होती। Sometimes uterus was also not elastic, sometimes जो है ब्लड वैस्कुलरिटी एंडोमेट्रियम की अच्छी नहीं होती। ये सब कारणों को रूल आउट करके ही हम आगे आईवीएफ के लिए भी ट्राई करते हैं। बट उन्हीं केसेस में नेचुरल तरीके से हम प्रेगनेंसी जो है वो कंसीव करवा देते हैं। फेलोपियन ट्यूब्स जो हैं वो ओपन हो जाती हैं। बहुत अच्छे हर्बो मिनरल ऐसे कॉम्बिनेशंस हैं जो patient to patient as per their cause vary करते हैं, एज़ पर their doshas very करते हैं। एक कंप्लीट हिस्ट्री लेने के बाद हमें मालूम चलता है कि हम इस पेशेंट में कौन से हर्बल कॉम्बिनेशंस का सेट जो है इनको देंगे और कैसे फिर वो इतनी ईजिली उसको रिस्पॉन्ड करते हैं। इसके लिए कॉन्टीन्यूटी ऑफ ट्रीटमेंट भी चाहिए and definitely three to five months का टाइम जो है वो लगता है। अगर हाइड्रोसाल्पिंग्स है उसका ट्रीटमेंट अलग से है, due to fallopian tubal blockage due to hydrosalpinx का ट्रीटमेंट अलग है, fallopian tubal blockage due to endometriosis का ट्रीटमेंट अलग है, fallopian top tubal blockage due to endometriosis का ट्रीटमेंट अलग है। अलग herbal set of combinations and अलग मिनरल्स जो हैं हर एक केस में हमें देने पड़ते हैं। एंड इन सम केसेस कुछ क्राइटेरियाज के अकॉर्डिंगली हम उत्तर वस्ती भी इसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। और ये ट्रीटमेंट ये मेरे द्वारा स्टार्ट किया गया ट्रीटमेंट नहीं है, ये आयुर्वेदा में ऑलमोस्ट 4000 ईयर्स बैक भी मेंशन था, नेम अलग था लेकिन treatments were very much mentioned. उत्तर वस्ती भी मेंशन थी, जिसको हम आज अगर बहुत ज़्यादा ज़्यादा नॉलेज लेके तरीके से कौन सा हर्बल कॉम्बिनेशन चाहिए इंडिविजुअलाइज ट्रीटमेंट तरीके से देते हैं, तभी हमारे यहाँ पेशेंट्स जो है वो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स fallopian tubal ब्लॉकेज को देते हैं। धीरे धीरे हम उनकी इलास्टिसिटी को भी मेंटेन करते हैं, ना कि केवल हम उनकी ब्लॉकेज को रिमूव करते हैं, उनकी फैलोपियन ट्यूबल की फंक्शनैलिटी को रिस्टोर करते हैं। उसकी इलास्टिसिटी जितनी अच्छी होगी उतनी जल्दी वो जो है फॉलिकल उसमें से ट्रेवल करेगा। और एम्पुला is the point जहाँ पर प्रॉपर फर्टिलाइजेशन होती है, उस पॉइंट का इलास्टिक होना बहुत ज़रूरी है, उस पॉइंट का स्कार टिश्यू से क्लियर होना बहुत ज़रूरी है नेचुरल कंसेप्शन के लिए।
उन सब के ऊपर भी हमें साथ साथ वर्क करना होता है। इवन अगर कोई डेब्रिस है वहाँ पर एंडोमेट्रियोसिस के कारण, उसको भी धीरे धीरे, या नेक्रोसिस है या एडहीजन्स हैं, फ्रोजन पेल्विस का, का भी कुछ केसेस में होता है, तो उन सब चीज़ों को रूल आउट करके साथ के साथ हमें कॉम्बिनेशन ऑफ हर्ब्स देते हैं, जिसके कारण इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है इसमें। तो इन केस आपकी फैलोपियन ट्यूबल ब्लॉकेज है और आप बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट्स भी ले चुके हैं एंड बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हैं, समटाइम्स तीन चार आई वी एफ्स भी हो चुके हैं एंड बिल्कुल अपनी आशा खो चुके हैं, तो प्लीज़ ऐसा मत कीजिए। Just try and approach a qualified Ayurvedician, जो आयुर्वेदिस्ट, आयुर्वेदिक फर्टिलिटी स्पेशलिस्ट जो आपका सिम्टम्स, आपकी कॉजेज़ के अकॉर्डिंगली आपको ट्रीट करे, आपके कॉजेज़ के अकॉर्डिंगली हर्बल कॉम्बिनेशंस दें एंड डेफिनेटली फैलोपियन ट्यूब जो हैं रीओपन हो जाती हैं। कोई लेप्रोस्कोपी एंड कुछ रिक्वायर्ड नहीं होता। लेप्रोस्कोपी से 15 टू 20 परसेंट चांसेस होते हैं, बट इस केस में मैंने 50 टू 55 परसेंट ऑफ चांसेस जो देखे हैं एंड लेप्रोस्कोपी से दोबारा से जो है फंक्शनैलिटी टू टू थ्री मंथ्स का टाइम पीरियड दिया जाता है, उसके बाद दोबारा से, क्योंकि हमने कॉज ट्रीट नहीं किया होता, दोबारा से ट्यूबल ब्लॉकेज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो thank you so much for watching. कोई डाउट्स, क्वेश्चंस एंड क्वेरीज है तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching.